माइक नमबर एक से सवाल करें बहुत अच्छा सवाल मालिक एक तो सारे इनसानों के लिए अदल भी एक होता है बहुत अच्छा सवाल बहुत एहम सवाल बाइका सवाल है कि ये किदर का मुसल्मानों को माफ करता है हिंदू को नहीं माफ करता है मैंने अब से कहा कि जो नाम का मुसलमान है, उसका नाम मुम्मद अब्दल्लाँ जाकिर है, तो वो काफी नहीं जन्नत में जाने के लिए, मुसलिम नाम का मतलब वो इनसान जो अमन हासिल करता है अपनी खौईश अपनी मर्जी से खुदा के अहकामात पर अमर करने के बाद, नहीं जो इनसान अपने मालिक के एकामात पे अमल करता है वो सच्चा इन्साने वो नाम का क्या है उसका कोई लेना देना ने यहां मैं कह रहा हूँ कि जो इन्सान अल्ला के इलावा किसी के साथ शिर्क कर रहा था आज शिर्क करना छोड़ दिया आज उसके गुना माफ होंगे चाए कोई भी हो आप भी आप भी अगर कहते कि मैं शिर्क करना छोड़ दूँगा अल्ला के इलावा किसी और की अबादत नहीं करूँगा जो हिंदू मदभ के किताब में लिखा है और मैं मानूँगा आखरी परिगंबर मुहम्मद सल्लाव सल्म में चाए आप इसाई है चाए आप हिंदू है चाए आप यहुदी है आज आप अगर अपने मालिक का कहना मानेंगे तो आपका मालिक आपको माफ करेंगा लेकिन अगर आप कहेंगे मेरा मालिक एक लेकिन मालिक का कहना नहीं मानेंगे तो मालिक कैसा माफ करेंगा मिसल के तोर पे एक examination होता है टीचर सारे तालिब इल्म के लिए बराबर है टीचर एक साल के लिए सारे तालिब इल्म सारे students को सिखाता है बराबर लेकिन examination में जो teacher पूरे साल बर सिखाता है जो तालिब इल्म वो teacher के सिखाए वो मुताबिक examination paper में लिखता है वो पास हो जाएगा जो तालिब इल्म teacher जो सिखाता है उसके खिलाफ काम करता है तो teacher क्या उसको पास करेंगा चाहे वो हिंदू, Muslim हो, ईसाई हो जो teacher सिखाता है उसके उपर वो तालिब इल्म उसके मताबिक इम्तियान देता है वो पास होगा आपका मालिक, हमारा मालिक एक है सारी किताबों में लिखा है हिंदू मजब की किताब में, यहुद मजब की किताब में, इसाय मजब की किताब में, इसलाम मजब की किताब में, सिख मजब की किताब में, के मालिक एक है मालिक के इलावा किसी की इबादत नहीं करना चाहिए खुदा के इलावा किसी की इबादत नहीं करना चाहिए आपका नाम कुछ भी हो, मोहन हो, कुछ भी हो, शंकर हो, या अब्दुल्ला हो, अगर आप मालिक का कहना मानेंगे, तो आप सच मुछ उस मालिक के बंदे है, अगर आप मालिक का कहना मानेंगे, तो आपके गुना माफ हो जाएंगे, तो यह अर्बी में कह रहा हूँ, कि मुस कहना मानता है उसे अर्बी में कहते है मुस्लिम लेकिन आपको मुस्लिम शब्स नफ्रत है मुस्लिम शब्स को निकाल दो मैं यह कहूँगा जो खुदा के एकामात पर अमल करता है खुदा के कलमात पर अमल करता है यह मानता है कि खुदा एक है उसके इलावा किसी की पूजा करना चाहिए वो इंसान के गुना वो मालिक माफ करेंगा आप अगर मानेंगे खुदाए के आप मանने के ए खुदा के ओप को पूझना नहीं चाहिए मानते हैं हां के ने मांते आप मानते बुध परस्टी गलत है आप मांते कि मूर्टी पूझा गलत है आप मांते के आखरी पर्गमब ममस एखला सलम में आप नहीं मांते आपने मेरी पंद्रा तारी की तक्रीर सुनी मुख्तलिब मजभी किताबों में आप कसेट लीजिए मेरी तक्रीर है मुख्तलिब मजभी किताबों में इसमें में थाबिए किताब बदलने के बावचूद सब मजभी किताब में लिखा है कि आखरी पैगंबर आने वाले हैं उस आखरी पैगंबर का नामे मुख्मस अथी आप हिंदू मजभ और किताब में लिखा है आप पढ़ेंगे भविश पुराना पर्व तरी खंड तरी अदे परदी खंड तरी, अदे थरी श्लोका 5 से 8 में लिखा है। मुम्मद صلی اللہ علیہ وسلم का जिकर है साम वेद में अहमद जैसा साम वेद उत्तर चिक मंत्रा नंबर 1500 लिखा है यज़ वेद में अध्या नंबर 31 श्लोका नंबर 18 में आप पढ़ेंगे रिख वेद किताब नंबर 8 अध्या नंबर 6 वर्स नंबर 10 में आप अगर पढ़ेंगे अथर वावेद किताब नंबर 8 अध्या नंबर 5 श्लोका नंबर 16 में मुम्मद صلی اللہ علیہ وسلم के बाले में अहमद लिखा है अतरवावेद किताब नंबर 20 हिम नंबर 126 वर्स नंबर 14 में कई जगा लिखा है नाराशंसा नाराशंसा मतलब वो आदमी जो प्रशंसा के लाइक है इसका अरभी में तर्जुमा होता है मुम्मद صلی اللہ علیہ وسلم का नाम से जिकर है हिंदू मजब की कई किताब में रिगवेद किताब नंबर 1 हिम नंबर 13 वर्स नंबर 3 रिगवेद किताब नंबर 1 हिम नंबर 18 वर्स नंबर 9 रिगवेद बुक नंबर 1 हिम नंबर 106 वर्स नंबर 4 रिगवेद बुक नंबर 1 हिम नंबर 142 वर्स नंबर 3 रिगवेद और ने प्रने बिए्ट, ती बबिए। हूँ आपके किताबों मेंसे सिर्फ घंटों तक जिसमें लिखा है मंबस अल्लाव सलम्हा आखरी पैगंबर है आज जो इसलाम कबूल कर रहे हैं उनको यह समझाओ कि इसलाम धर्म क्या है उनको वह समझ में मेरे भी समझ में नहीं आ मुलते हैं किस आपने कहा कि जो लोग इसलाम कबूल कर हैं उनके संजा विस्लाम धर्म किया आप नहीं समझे वो लोग समझे इसलें तो इसलाम कबूल करेंगे इस तो आप भी कबूल करेंगे हमारा मकसद ही था बताने के लिए सारे इनसानों को इसलाम क्या है अगर आप इसलाम को नहीं अब तक जाने तो बेशक कबूल मत करो जब भी पहचान लेंगे इसलाम को तो इन्शालला आप भी शादत देंगे मेरी दुआ या अल्ला सुबानाओ टाला से उस मालिक से के आपको इदायत दे कि आप ये माने कि अल्ला है कि अल्ला के इलावा कोई माबूद नई और मम्मज़ सल्ला अखरी पेगंबर है मैं कहूงगा वालन्टिय से कि आपको मेरी डिवीडि दे मम्मज़ सल्लाब साल्ला का जिकर मुक्तलिब मजभी किताबों में उसमें सारे हवाले है और एक हुसुसन तक्रीर है मुम्मत स्लिब्स का जिकर हिंदू मजभी किताब में सिर्फ हिंदू मजभ में आप उसको देखो और इंशालला आप इस बात को तस्लिम करेंगे आज नहीं तो कल क्या लाइक है उसके इलावा कोई महबूद नहीं और मुम्मत स्लिब्स आखरी पेगंबर है हुब दान से दुक्ष्टि माइक नमबर ती